अस्सलाम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम कुछ ज़रूरी खबर, ज़रूरी जानकारी जो आ रही है वो आप तक पहुंचाने वाले हैं। आप लोगों से गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर से देख लें, क्योंकि यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बड़ी और इंपॉर्टेंट होने वाली है। और दोस्तों, वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दें। जो दोस्त वीडियो को लाइक कर देते हैं उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। जो नहीं करते हैं उनसे गुजारिश रहेगी, प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। लाइक करने से आपका कुछ नहीं जाता है। चलिए बढ़ते हैं अपडेट तरफ, पूरी क्या है अपडेट आपको बताते हैं।
दोस्तों, पहली अपडेट यह है कि सऊदी बलदिया की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि सऊदी अरब भर में 15 अक्टूबर से नया कानून लागू कर दिया गया है। यानी कल से पूरे सऊदी अरब भर में एक नया कानून लागू कर दिया गया है, जिसके तहत कहा यह गया है कि आप बलदिया के डिब्बे के साथ किसी तरह की कोई छेड़खानी करते हैं तो इस पर आपको एक हज़ार रियाल से सॉरी सौ से लेकर एक हज़ार रियाल तक का जुर्माना किया जाएगा। डिपेंड ये करेगा कि आपने किस तरह की खिलाफ वर्जी की हुई है। कहा यह गया है कि बलदिया के डिब्बे को चेंज करना, यानी मसलन जिस जगह पर बलदिया का डिब्बा रहता है उस जगह को अगर आप चेंज करते हैं तो इस पर भी आपको जुर्माना किया जाएगा। इसी तरीके से बलदिया के डिब्बे को आप नुकसान पहुंचाते हैं या उसके ऊपर आप कुछ लिखते हैं तो इस पर भी आपको जुर्माना किया जाएगा। इसी तरीके से बलदिया का ये भी कहना है कि अगर आप दीवारों पर किसी तरीके का कोई पोस्टर लगाते हैं या कुछ आप लिखते हैं तो इस पर भी आपको जुर्माना किया जाएगा। सौ से एक हज़ार रियाल तक का जुर्माना किया जाएगा। और साथ में ये भी कहा गया है कि जो आपने लिखा हुआ है दीवार पर उसको आपसे मिटवाया भी जाएगा, यानी मिटाने के साथ साथ आपको जुर्माना भी भरना होगा। तो ये कानून सऊदी अरब में 15 अक्टूबर से लागू कर दिया गया है। तो आप लोग भी सऊदी अरब के अंदर रहते हैं तो इस चीज़ का ख्याल जरूर रखें कि अक्सर लोग देखा जाता है कि बलदिया के डिब्बा जहाँ पर रहता है अपनी गाड़ी खड़ी करने के लिए वो बलदिया के डिब्बे को थोड़ा साइड कर देते हैं। तो ऐसा अगर आप करते हैं तो इस पर आपको जुर्माना हो सकता है। तो इस चीज़ का आपको ख्याल रखना पड़ेगा। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में कफीलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है, जिसमें कहा यह गया है कि उन्हें इस बात का कोई अधिकार नहीं है कि वो महिला कामगारों की उनकी मर्जी के बिना तलाशी लें। अधिकारियों ने कहा है कि अगर किसी कारण महिला कामगार खुद की तलाशी लेने से मना कर देती है और उसकी तलाशी लेना ज़रूरी है तो इस बात की शिकायत नज़दीकी पुलिस स्टेशन में की जा सकती है। कफीलों को इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि डोमेस्टिक वर्कर को हायर किया जा रहा है तो उसे जिस कफील के लिए, यानी जिस कफील जो कफील उसको बुला रहा है उसके साथ ही उसको काम करना होता है, किसी दूसरे यहाँ उसको काम करने के लिए भेजा नहीं जा सकता। मिसाल के तौर पर अगर वो बंदा बंदा परिवार का सदस्य नहीं है तो बिल्कुल भी उसको वहाँ पर काम करने के लिए नहीं भेजा जा सकता है। इसके अलावा अगली अपडेट यह है कि सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने गाजा के खिलाफ चल रहे बमबारी को फ़ौरन ही रोकने की मांग की है। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने अमरीकी विदेश मंत्रालय से मुलाकात की और उनसे ये अपील की है कि जो गाजा पर लगातार हमले किए जा रहे हैं इसको फ़ौरन ही रोका जाए। और साथ में उन्होंने ये भी कहा कि जो गाजा के पानी को रोक दिया गया है, बिजली को रोक दिया गया है, खाने के सप्लाई को रोक दिया गया है, इसको फ़ौरन ही शुरू कर दिया जाए। और साथ में जो गाजा के रास्तों को बंद कर दिया गया है, इसको इसको भी फ़ौरन ही शुरू कर दिया जाए। तो जो अमरीकी विदेश मंत्रालय है, उनकी तरफ से ऐलान किया गया है कि हम इस मुद्दे को जल्द ही जल्द हल करेंगे और गाजा का जो पानी है, बिजली है, जो बंद है इजराइल के द्वारा, इसको जल्द जल्द ओपन करने के हवाले से बातचीत करेंगे। और साथ में ये भी कहा गया है कि जो रास्ते बंद हैं उसको भी जल्द ही जल्द हम खुलवाने की कोशिश करेंगे। तो सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान और सऊदी अरब के विदेश मंत्रालय के जो प्रवक्ता हैं फैसल बिन फरहान, वो लगातार कोशिश कर रहे हैं और उम्मीद है कि जल्द ही गाजा पर जो बमबारी हो रही है ये रुक जाएगी और गाजा का जो लाइट है, पानी है, बिजली है, जो भी चीज़ें दिक्कतें हैं इंशाअल्लाह वो हल हो जाएंगी। इसके साथ अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के रियाद शहर में कई भिखारियों को भीख मांगते हुए गिरफ्तार किया गया है। पुलिस ने कई भिखारियों को गिरफ्तार किया है, जिसमें औरतें और मर्द दोनों ही शामिल हैं। जैसा कि आपको पता है कि सऊदी अरब के अंदर भीख मांगना मना है, उसके बावजूद भी अक्सर सिग्नल पर या फिर दुकानों के बाहर इधर उधर लोग आपको भीख मांगते हुए नज़र आते हैं और इसमें ज़्यादातर पाकिस्तानी ही रहते हैं जो भीख मांगते हुए आपको नज़र आते हैं। तो पुलिस जो है लगातार भिखारियों को गिरफ्तार कर रही है, उसके बावजूद भी लोग भीख मांगते हुए नज़र आ रहे हैं। तो रियाद के अंदर भी एक कैंपेन चलाया गया, जिसके नतीजे में कई लोगों को गिरफ्तार किया गया है जो रियाद के इलाके में भीख मांग रहे थे। इसके अलावा अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब के अंदर अगर किसी की बिजली कट जाती है और वो बिजली का बिल पे कर देता है और कहा यह गया है कि अगर दो घंटे के अंदर बिजली उसके घर पर नहीं आ जाती है या फिर जहाँ के लिए बिजली कटी थी और उसने पैसे पे कर दिए, बिल पे कर दिए, उसके बावजूद भी बिजली दो घंटे के अंदर नहीं आती है, तो यहाँ पर कहा यह गया है कि कस्टमर को हर एक घंटे का सौ रियाल मुआवजा दिया जाएगा। यानी कि दो घंटे पूरे हो गए, बिजली नहीं आई, उसके बाद जितने घंटे भी लेट होगी बिजली आने में, हर एक घंटे का सौ रियाल कस्टमर को मुआवजा दिया जाएगा।